नमस्कार, मैं SURAJ SINGH स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। एंड आज के इस वीडियो में हम OP360 webinar की रिगार्डिंग डिस्कस करने वाले हैं। ऐसा ने कुछ अपडेट्स एंड इन्फॉर्मेशन दिया है, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। बट मेक श्योर इस वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखिएगा। अगेन रिपीट करता हूं कि इस वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स। तो हर बार की तरह इस वेबिनार में सबसे पहले मार्टी रेड एंड किशन ने कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर किया। इसके बाद ऐस सर आए और आने के बाद उन्होंने एक बहुत ही अच्छी लाइन बोली कि my name is Ash Mufareh, I am your friend and possibly I could be your best friend very soon. मेरा नाम Ash mufareh है और मैं आपका दोस्त हूँ, आपका मित्र हूँ और पॉसिबली मैं जल्द ही आपका सबसे अच्छा दोस्त बन सकता हूँ। इस लाइन का मतलब आप लोग समझ सकते हैं फ्रेंड कि ऐश सर हमारे लिए जल्द ही बहुत कुछ अच्छा करने वाले हैं, क्योंकि मोस्टली ऐश सर इस लाइन को यूज़ करते थे कि my name is Ash Mufareh and I am your friend, but इस बार उन्होंने ऐड किया possibly I could be your best friend very soon. तो इस लाइन का मतलब आप लोग समझ सकते हैं फ्रेंड। ऐसा ने यह भी कहा कि हम इस पॉइंट पर आ, बोलने की प्लानिंग नहीं कर रहे थे, मतलब आ, जो कुछ बातें उन्होंने शेयर की है अभी जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो इस पॉइंट पर बोलने के प्लानिंग नहीं कर रहे थे ऐश सर और नेक्स्ट स्टेप की तैयारियां कर रहे थे। बट ऐसा ने डिसाइड किया कि उनके पास शेयर करने के लिए उनके पास कुछ इनफ इन्फॉर्मेशन है जिसे हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, इसलिए ऐसा ने कुछ अपडेट एंड इन्फॉर्मेशन शेयर किया है जिसके बारे में अभी हम बात करने वाले हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं फ्रेंड कि हमारी onpassive जर्नी में कुछ अनएक्सपेक्टेड चैलेंजेस आए हैं, so we are going to cut those challenges and उन चुनौतियों से पहले की ओर लौटेंगे, क्योंकि हमारे पास इनक्रेडिबल विजन है, हाई होप्स एंड ड्रीम्स हैं। जैसा कि हम ऑन पैसिवियन कहते भी हैं कि onpassive ह्यूमैनिटी के लिए आशा की एक किरण है। सो, बहुत सारे चैलेंजेस आए जो कि कई डायमेंशंस में एक ब्यूटीफुल मोमेंट एंड वाइब था। So we got those challenges, that's not the bad news. हालांकि हम यहाँ पर बैड न्यूज़ के बारे में बात नहीं करना चाहते हैं, हम यहाँ पर होप्स एंड ड्रीम्स के बारे में बात करना चाहते हैं। जैसा कि ऐश सर ने पहले भी कहा था कि चाहे कुछ भी करना पड़े हम आपको वहाँ ले जाएंगे जहाँ पर आप जाना चाहते हैं, मतलब ऐश सर हमारे ड्रीम्स को पूरा करना चाहते हैं। यही ऐश सर का सपना है और ऐश सर चाहते भी हैं कि हम सभी ऐश सर के साथ चलें, क्योंकि अगर आप इन हैं तो आप यहाँ पर ज़रूर जीतेंगे। जैसा कि ऐश सर ने कहा भी है कि we are going to do it और डाई एट एनी कॉस्ट। ऐश सर ने कहा कि जब भी हमें चुनौतियों का एहसास हो तो हम उन्हें तुरंत पहचानें और स्वीकार करें, और निश्चित रूप से ऐश सर से जो भी गलतियां हुई है उसमें से अधिकांश को ऐश सर स्वीकार करते हैं। तो अब हम इन चैलेंजेस को पीछे छोड़ने वाले हैं और वहां पर हम वापस जाने वाले हैं जहां पर हम पहले थे।
और साथ में हम अपनी जर्नी के नेक्स्ट फेज में भी जा रहे हैं और आगे बढ़ते हुए हम एक बेहतर स्ट्रक्चर का अनुभव करेंगे और ऐसा इसे हमारे लिए एक प्रैक्टिकल रोड मैप में ब्रेक कर देंगे। लेकिन जब हम या नेक्स्ट फेज में जाएंगे, जब हम उस नेक्स्ट फेज में जाएंगे तो हमें पता चल जाएगा कि जो होना चाहिए था वही हो रहा है। फ्रेंड्स, ऐसा ने कहा कि अगर हम कुछ करप्ट लोगों को देखते हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि पूरी दुनिया बस यही है, बल्कि दुनिया अभी भी इतने सारे दयालु दिलों से भरी हुई है और बहुत सारे पॉजिटिव लोग हैं जो ज़रूरतमंदों की हमेशा हेल्प करते हैं। तो यही ऐश सर की प्रेरणा है कि ऐश सर इतनी हिट्स एंड चैलेंजेस के बावजूद भी इस जर्नी को जारी रखा है, क्योंकि ऐश सर का मानना है कि इस दुनिया इस दुनिया में बहुत सारे अच्छे लोग हैं जिन्हें हम एक बेहतर उद्देश्य या बेहतर ट्रैक पर एक साथ कनेक्ट करने के लिए काम कर रहे हैं। ऐसा ने कहा कि हो सकता है कि कोई ऐसा व्यक्ति हो जो नेगेटिविटी फैला रहा हो, जो हमारे फेल होने का इंतज़ार कर रहा हो, लेकिन वे सभी लोग निराश होने वाले हैं क्योंकि हम बहुत मजबूत होकर वापस आ रहे हैं। हम अब तक का सबसे अच्छा, सबसे बड़ा बदलाव करने जा रहे हैं और इसका कारण ये है कि ये हम सभी लोगों की ज़रूरत है और हम ऐसा करने में सक्षम भी हैं। हम उन लोगों के लिए उदाहरण पेश करना चाहते हैं जो लोग सोचते हैं कि हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। सो, अब हम मेन अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं फ्रेंड्स। सो प्लीज़ सभी पॉइंट्स को ध्यान से ज़रूर सुनिएगा। ऐसे ने कहा कि onpassive में कुछ बड़े चेंजेस हुए हैं और वे आवश्यक भी हैं, लेकिन आगे बढ़ते हुए हम नेक्स्ट फेज से पहले onpassive को रीओपन करना चाहते हैं। onpassive को रीओपन का मतलब जो हमारा वेबसाइट वगैरह डाउन है, इकोसिस्टम वगैरह डाउन है, उसको हम अगेन ऑनलाइन वापस लाना चाहते हैं और इसके लिए हम लगातार प्रयास कर रहे हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि 28 जून को हमारा इकोसिस्टम डाउन हुआ था और यह बाय डिज़ाइन था और हमें जल्द ही यह भी पता चल जाएगा कि इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है। और यह वास्तव में फ्रेंड्स कुछ गड़बड़ी थी, लेकिन हम इसे पुनः प्राप्त करने के लिए इफ़ेक्टिवली काम कर रहे हैं, जो जल्द ही ओके हो जाएगा, जल्द ही वापस भी आ जाएगा। वेबसाइट को डाउन हुए लगभग दो महीने होने वाले हैं, आई थिंक आप सभी को अच्छे से पता है फ्रेंड। ऐसा ने थ्री डिफरेंट सिनारियो के बारे में बताया है, तो इस बात को आप लोग अच्छे से समझिएगा। ये, ये जो थ्री डिफरेंट सिनारियो के बारे में ऐसा ने बताया, ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Scenario A, B and C. So please इसको ध्यान से ज़रूर समझिएगा फ्रेंड। सो फर्स्ट सिनेरियो के बारे में ऐसा ने बताया है कि हम जिस तरह से दो महीने पहले थे, यानी कि दो महीने होने वाले लगभग हमारा वेबसाइट डाउन हुए, तो जिस तरह से हम पहले थे ठीक उसी तरह हम कुछ दिनों के भीतर रिकवर कर सकते हैं एंड रीओपन कर सकते हैं। मतलब हमारा ओ ई एस अगेन ऑनलाइन वापस आ सकता है। पोटेंशियली by end of the month, यानी कि संभावना है, पॉसिबल है कि ये मंथ एंड होने तक या फिर हम ये कह सकते हैं आठ से दस दिन के अंदर अपना जो इकोसिस्टम वगैरह है वो वापस ऑनलाइन आ सकता है फ्रेंड। चांसेस बहुत ही ज़्यादा है, हाईली चांसेस है कि आठ से दस दिन के अंदर आ सकता है फ्रेंड। लेकिन अगर किसी प्रॉब्लम की वजह से, किसी कारण से सिनारियो ए, फर्स्ट सिनारियो अगर काम नहीं करता है, मतलब अगर आठ से दस दिनों के भीतर हमारा इकोसिस्टम वगैरह अगेन ऑनलाइन वापस नहीं आता है, तो यहाँ पर सिनारियो we यानी कि सेकंड सिनारियो के बारे में ऐसा ने इन्फॉर्मेशन दिया है। ऐसा ने कहा कि अगर यहाँ पे जो इशूज आए रहेंगे, जो प्रॉब्लम्स आए रहेंगे, तो उनको फिक्स करके हम by end of the next month ये हम रीओपन कर सकते हैं, रिकवर कर सकते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट मंथ क्या है आप सभी को पता है, सितंबर, राइट। तो हाईली चांसेस है हमारा कि आठ से दस दिनों के भीतर ये अपना रीओपन हो सकता है। लेकिन अगर कुछ प्रॉब्लम होता है तो इसके बाद एक और महीना हमारा लग सकता है। कौन सा महीना? सितंबर का, राइट। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए। और अगर सितंबर में भी कोई प्रॉब्लम हुई, अगर ये रीओपन नहीं हो पाया, जिसके चांसेस बहुत ही कम है, ओपन हो जाना चाहिए, लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम होगी, बड़ी प्रॉब्लम हो गई, रीओपन नहीं हो पाया, तो ऐसा नहीं यहाँ पर सिनारियो सी यानी कि थर्ड सिनारियो के बारे में भी इंफॉर्मेशन दिया है। सो थर्ड सिनारियो के बारे में ऐसा ने बताया है कि अगर हम सबसे ख़राब स्थिति की बात करें, जिसके चांसेस बहुत ही कम है कि इतने टाइम लगेंगे, लेकिन फिर भी अगर हम सबसे ख़राब स्थिति की बात करें तो अगर नेक्स्ट मंथ में चीज़ें नहीं होती, मतलब रीओपन नहीं होता है, तो मेन पॉइंट तक पहुँचने में थ्री मंथ लग सकते हैं। ये पोटेंशियली है, राइट, जिसके चांसेस बहुत ही कम है। सबसे ख़राब स्थिति की हम बात कर रहे हैं कि नेक्स्ट थ्री मंथ लग सकते हैं, राइट। तो अगेन यहाँ पर मैं ए बी सी के बारे में यानी कि करें जो सिनारियो हम अपना एस ने एक्सप्लेन किया है, scenario A B and C, again मैं यहाँ पे शॉर्ट में रिपीट कर देता हूँ। सिनारियो ए यानी कि जो अपना वेबसाइट वगैरह है अगेन रीओपन होने का जो हाईली चांसेज है वो नेक्स्ट एक वीक में यानी कि हम बोल सकते हैं आठ से दस दिन के अंदर पॉसिबल है, हाईली चांसेज है कि ओपन हो जाना चाहिए। लेकिन अगर किसी प्रॉब्लम की वजह से ओपन नहीं होता है तो नेक्स्ट मंथ में हो जाना चाहिए, यानी कि फोर वीक हम पकड़ सकते हैं। लेकिन अगर फोर वीक में भी नहीं होता, किसी प्रॉब्लम की वजह से, किसी रीजन से नहीं होता है, तो अब से नेक्स्ट थ्री मंथ लग सकता है फ्रेंड। ये ऐसा ने थ्री सिनेरियो के बारे में इंफॉर्मेशन दिया है। और इसके बाद ऐसा ने ये भी बताया है कि जैसे ही हम मेन स्थिति में वापस आएंगे, यानी कि जैसे ही हमारा इकोसिस्टम वगैरह ऑनलाइन वापस आएगा, तो हम इमीडिएटली onpassive के नेक्स्ट फेज़ की अनाउंसमेंट कर देंगे। मतलब नेक्स्ट फेज़ के रिगार्डिंग क्या चीज़ें आने वाली हैं वो सारा इन्फॉर्मेशन, वो सारा अपडेट हमारे पास आना स्टार्ट हो जाएगा, अनाउंसमेंट स्टार्ट हो जाएगा फ्रेंड।
और इससे हम सभी लोग बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे, क्योंकि onpassive का नेक्स्ट फेज वह है जहां पर हमें कुछ साल पहले होना चाहिए था, लेकिन कुछ चैलेंजेस की वजह से आप सभी लोग देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, हम वहां तक नहीं पहुंच पाए। लेकिन अब हम वापस आ रहे हैं, इसलिए ऐसा हमेशा फायर्ड अप रहते हैं, कॉन्फिडेंट रहते हैं, एक्साइटेड रहते हैं और हम निराश हो जाते हैं कभी-कभी, हम लोग निराश हो जाते हैं कभी-कभी, क्योंकि हमें डिटेल्स नहीं पता है कि ऐश सर हमारे लिए क्या लेकर आने वाले हैं, onpassive हमारे लिए क्या रेडी कर रहा है फ्रेंड। और कुछ ही सप्ताह में हम खुद भी देख पाएंगे फ्रेंड्स कि ऐश सर इतने एक्साइटेड क्यों हैं और जो कुछ भी इशूज आए हुए हैं उसे जल्द ही फिक्स कर दिया जाएगा और जल्दी हम नेक्स्ट ज़बरदस्त फेज़ की ओर आगे बढ़ जाएंगे। तो हमें ज़्यादा डिटेल्स पर फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, हमें इस बात पर फोकस करना है कि हम वापस आ रहे हैं, वी आर कमिंग बैक, क्योंकि हमने सरेंडर नहीं किया है, बल्कि हम यहाँ पर आगे बढ़ने के बारे में बात कर रहे हैं। चैलेंजेस मैटर नहीं करता है क्योंकि हम इसे ओवरकम करके नेक्स्ट फेज की ओर आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट फेज़ हमारी जर्नी का बहुत ही सुंदर फेस है, बहुत ही ज़बरदस्त फेस है और जिस फेस में हम अभी हैं उस फेस में जो भी इशूज आए हैं उसके रिगार्डिंग हम पहले दिन से ही हम कड़ी मेहनत कर रहे हैं और हम ब्लॉकर्स को रिमूव कर दिया गया है। ऐसा ने इन्फॉर्मेशन दिया कि उन ब्लॉकर्स को रिमूव कर दिया गया है, समाप्त कर दिया गया है। ऐसा ने यह भी कहा है कि राइट टाइम के लिए वेट कीजिए, राइट टाइम आने पर कुछ कॉरपोरेट चेंजेस के बारे में भी ऐसा हमें बताएंगे। कुछ चीज़ों को रिस्ट्रक्चर किया गया है, कुछ एम्प्लॉयज़ की रिगार्डिंग है, कुछ और भी चीज़ें हैं, तो इन सभी के बारे में राइट टाइम आने पर हमें ऐसा ज़रूर बताएंगे। तो इन सभी के लिए हमें वेट करना है और नेक्स्ट ज़बरदस्त फेस के लिए हमें रेडी रहना है, क्योंकि ये ऐसा फेस है जिसमें बहुत सारी खुशियाँ मिलने वाली है, जिसके लिए हम इंतज़ार कर रहे हैं, इतने सालों से हम इंतज़ार कर रहे हैं, हमने टाइम दिया है, आ, कुछ चैलेंजेस को हमने, बहुत सारे चैलेंजेस को हमने फेस किया है, बहुत सारी चीज़ें हमने देखी है। तो इसके बाद जो हमें फल मिलने वाला है फ्रेंड्स वो बहुत ही ज़्यादा मीठा रहने वाला है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, अपडेट्स जिसके बारे में मुझे आपसे बात करनी थी। उम्मीद है कि ये सभी पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे एंड ये वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव ज़रूर लगा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।